हे गाइस, आपका फिर एक बार स्वागत है आज के इस नए गैजेट से भरे हुए वीडियो में, जिसमें काफी amazing gadgets मौजूद हैं, जैसे कि फ्लाइंग स्पिनर, छोटा सा रोबोट और स्मार्टफोन के लिए है गिम्बल। और भी काफी सारे gadgets मौजूद हैं इस वीडियो में, जिनमें से कुछ gadgets तो आपको amazon पर भी देखने को मिलेंगे, जिन्हें आप चाहो तो डिस्क्रिप्शन में दिए गए लिंक से परचेस कर सकते हो। तो जानने के लिए वीडियो को बिना स्किप किए देखते रहिएगा आखिर तक। और हाँ, बिना भूले चैनल को कर दीजिए सब्सक्राइब, साथ ही साथ बेल आइकॉन को भी रख लीजिए ऑल पर, ताकि आपको आगे आने वाली वीडियोस की जानकारी सबसे पहले मिले। अच्छा तो फिर चलिए वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। Atom gimbal. दोस्तों, एटम नाम का ही गिम्बल वीडियो स्टेबलाइजेशन के मामले में और साइज के मामले में नेक्स्ट लेवल का है। वैसे देखा जाए तो मार्केट में दिन ब दिन एक से बढ़कर एक गिम्बल्स लॉन्च होते ही रहते हैं, बट उनमें कोई ना कोई कमी जरूर होती है। साथ ही उनका साइज भी हद से ज्यादा ही बड़ा होता है। लेकिन इस गिम्बल का साइज और उसमें मिलने वाले फीचर्स आपको डेफिनेटली पसंद आएंगे। तो चलिए जरा नजर डाल लेते हैं उन फीचर्स पर। तो इसमें आपको मल्टीपल कंट्रोलिंग बटन्स देखने को मिलते हैं, like four way joystick, manual button, recording start stop button, trigger button और साथ ही साथ जूम एंड स्लाइड बटन। और बात करें इसे यूज करने की, तो इसे यूज करना सच में बेहद ही आसान होता है। बस आपको इस गिम्बल को अनफोल्ड करके उसमें अपने प्यारे से स्मार्टफोन को अटैच करना होगा, जिसके बाद आप वीडियो शूट करने के लिए प्रोफेशनली तैयार हो जाएंगे, वो भी अपने मनपसंद फीचर के साथ, जैसे कि ultra stabilization, face and object tracking, motion time lapse, panorama etcetera. खैर तो अब इस गिम्बल के फिजिकल ओवरव्यू को देख लेते हैं। तो ये गिम्बल तीन सौ साठ डिग्री तक इजीली रोटेट हो सकता है, साथ ही तीन सौ तीस डिग्री तक टिल्ट और तीन सौ तीस डिग्री तक रोल हो सकता है। साथ ही इस गिम्बल में इनबिल्ट होती है दो हज़ार एम ए एच की लिथियम आयन की बैटरी, जिससे कि आप वीडियो शूटिंग के दौरान अपने स्मार्टफोन को वायरलेसली और विद केबल के साथ इजीली चार्ज कर सकते हैं। एम्पी। दोस्तों, नॉर्मली जो पावर बैंक्स आते हैं उन्हें चार्ज करने के लिए कौन सी एनर्जी की जरूरत होती है? जाहिर सी बात है इलेक्ट्रिसिटी। लेकिन क्या आपने कभी सोचा है कि हम अपने कैलोरीज को बर्न करके अपने पावर बैंक्स को चार्ज कर पाएंगे? वैसे सुनने में तो बड़ा ही अजीब लग रहा होगा, बट ऐसी पावर बैंक रियली में एग्जिस्ट करती है। जी हाँ गाइस, तो इंट्रोड्यूसिंग एम्पी पावर बैंक, जो दुनिया की पहली ऐसी पावर बैंक है जो काइनेटिक एनर्जी को कैप्चर करके इलेक्ट्रिक पावर में कन्वर्ट कर देती है। यानी कि जब आप चलेंगे, दौड़ेंगे और साइकिलिंग करेंगे तो वो पावर बैंक अपने आप ही चार्ज होती रहती है। और हाँ, पावर बैंक आपके पॉकेट में या फिर हाथ पर लगे होना चाहिए। अच्छा तो अब बात कर लेते हैं इसके आउटपुट सोर्स की। तो इस पावर बैंक से आप अपने स्मार्टफोन को चार्ज कर सकते हैं, साथ ही अपने smart devices like smart watch, AirPods और भी काफी सारे स्मार्ट चीजों को चार्जिंग कर सकते हैं। Flynova pro spinner. Guys, जब स्पिनर्स की बात आती है तो हमारी नज़र उन रंग भरे मार्केट में आने वाले स्पिनर्स पर ही जाती है, जो बड़े ही कमाल के होते हैं। वैसे क्या आपने कभी उड़ते हुए स्पिनर को देखा है? अगर नहीं देखा तो कोई बात नहीं, हम आपको दिखा देंगे। तो मिलिए फ्लाईनोवा प्रो फ्लाइंग स्पिनर से, जो हवा में स्पिन करते हुए फ्लाई करता है, जो देखने में काफी cool और अट्रैक्टिव नजर आता है, क्योंकि इसमें इंद्रधनुष के रंगों को ऐड किया गया है, यानी कि कलरफुल एल ई डी लाइट्स को।
खैर तो इसे उड़ाने के लिए आपको बस इसे अपने हाथ में घुमाकर फेंक देना होगा, जिसके बाद ये स्पिनर हवा में उड़ने लग जाएगा। और बात करें इसे कंट्रोल करने की तो इसे आप दो तरीके से कंट्रोल कर सकते हैं। एक है मैनुअली मतलब बॉडी कंट्रोल, और दूसरा है इसकी जादू की छड़ी से, मतलब आपको इसके साथ एक स्टिक दी जाती है जिससे कि आप इस स्पिनर को कंट्रोल कर पाएंगे कुछ इस तरह से। तो अब जरा इसके बॉडी स्ट्रक्चर पर नजर डाल लेते हैं। तो इसके बॉडी को हाई क्वालिटी प्लास्टिक मटेरियल से बनाया गया है जो फॉल रेजिस्टेंट होता है, साथ ही लाइट वेट भी होता है। ओवरऑल देखा जाए तो ये cool सा स्पिनर टाइम पास के लिए एक बेहतर चॉइस हो सकता है। बिसेको स्मार्ट लॉक। गाइस बिसेको एक बाइसिकल का लॉकर है जो दुनिया का पहला स्मार्ट और फुली ऑटोमेटिक लॉकर है, जिसे अगर आप अपने साइकिल पर लगा देंगे तो किसी को पता भी नहीं चलेगा क्योंकि ये काफ़ी छोटे साइज में आता है। वैसे इस लॉक को बाइसिकल पर इंस्टॉल करना थोड़ा सा डिफिकल्ट हो सकता है क्योंकि इसे इंस्टॉल करने के लिए आपको कुछ स्टेप्स को फॉलो करने पड़ेंगे कुछ इस तरह से। फाइनली जब आप इस लॉक को अपने बाइसिकल पर फिट कर देंगे तो आपकी बाइसिकल फुली सिक्योर हो जाएगी। साथ ही इस लॉक में काफ़ी सारे फीचर्स भी इनबिल्ट होते हैं, जैसे कि मल्टीपल एम्बेडेड सेंसर्स जो रिकॉर्ड करते हैं daily real time riding data को, साथ ही डेली और मंथली राइडिंग हिस्ट्रीज को भी स्टोर करके रखता है। वैसे आपके मन में एक सवाल आ रहा होगा कि हम इसमें स्टोर हुए इन्फॉर्मेशन को कहाँ पर देखें, क्योंकि इस लॉक में डिस्प्ले तो देखने को नहीं मिलती। तो देखिए गाइस, इसके सारे फीचर्स को एक्टिवेट करने के लिए और इन्फॉर्मेशन को चेक करने के लिए आपको अपने स्मार्टफोन में इसके ऑफिशियल एप्लीकेशन को इंस्टॉल करना होगा, जिसके बाद आप उसके ऐप में सारे एक्टिविटीज़ को ईजिली ट्रैक कर सकते हैं। और बात करें इसके मेन फीचर की तो ये आपके बाइसिकल को लॉक करता है काफ़ी स्ट्रॉन्ग तरीके से, जिसे आप चाहो तो अपने स्मार्टफोन से लॉक और अनलॉक कर सकते हैं। और हाँ, जब आपकी बाइसिकल को कोई चोरी करने की कोशिश करेगा तो उस लॉक में हंड्रेड डेसिबल्स का सायरन बजने लगता है। साथ ही आपको अलर्ट नोटिफिकेशन भी इंस्टेंटली मिल जाती है। मीको। गाइस आपने रोबोट मूवी तो ज़रूर देखी होगी, जिसमें चिट्टी नाम का एक रोबोट होता है जो हर एक काम को बड़े ही आसानी से कर लेता है। वैसे गाइस वो तो वी एफ एक्स का कमाल था। खैर तो अगर आप रियल लाइफ रोबोट का मजा लेने के साथ ही साथ अपने नॉलेज को इम्प्रूव करना चाहते हैं तो मिलिए मीको रोबोट से, जो होता है एक छोटा सा प्यारा सा और न्यू टेक्नोलॉजी पर बेस्ड रोबोट, जिसे स्पेशली बच्चों के लिए ही बनाया गया है, जो आपके चाइल्ड के हर एक नीड को पूरा करता है ये रोबोट। मतलब इस रोबोट में काफ़ी सारे नॉलेज को और स्मार्ट सेंसर्स को इनबिल्ट किया गया है, जिससे कि ये रोबोट आपके बच्चों का उठने से लेकर पढ़ाई और खाने पीने तक पूरा ध्यान रखता है। और इस मीको में दो पहिए भी लगे होते हैं, जिससे कि यह सरफेस पर इजीली मूव हो पाता है। और जब आप घर से बाहर जाएंगे तो ये रोबोट उदास हो जाता है, और जब आप वापस आ जाएंगे तो ये रोबोट फिर से खुश हो जाता है, कुछ इस तरह से, जो कि देखने में काफ़ी अमेजिंग लगता है। तो आपको ये रोबोट कैसा लगा हमें बताइए नीचे कमेंट करके।
Smart wallet. तो फ्रेंड्स मिलिए आज के अल्ट्रा स्लिम स्मार्ट वॉलेट से, जो आती है दो मोड्स और चार डिफरेंट कलर्स में, जिसमें इनबिल्ट हुए फीचर्स को देखकर आपके होश उड़ जाएंगे। जी हाँ गाइस, सच में। अच्छा तो चलिए देख लेते हैं। फर्स्ट ऑफ ऑल तो ये वॉलेट होती है अल्ट्रा स्लिम, जिसमें सोलार पैनल भी मौजूद होता है। साथ ही आप इसमें कार्ड्स को रखे हुए वन क्लिक से एक्सेस भी कर सकते हैं, मतलब उसमें आने वाले बटन्स को क्लिक करके कार्ड को इंस्टेंटली बाहर निकाल सकते हैं। और इस वॉलेट में आर एफ I D का भी प्रोटेक्शन इनबिल्ट होता है, जो कि काफ़ी इंपॉर्टेंट है। साथ ही अगर आपकी वॉलेट कहीं गुम हो जाती है तो आपको उसकी लाइव इन्फॉर्मेशन आपके स्मार्टफोन में मिलती रहती है वाया टाइल लोकेशन टेक्नोलॉजी के थ्रू। फाइनली अगर आप इस वॉलेट के बारे में और भी जानना चाहते हैं तो इसकी ऑफिशियल लिंक आपको मिल जाएगी डिस्क्रिप्शन बॉक्स में। Water filter. Guys अच्छी सेहत के लिए साफ पानी को पीना बहुत ही ज़रूरी होता है। वैसे तो घर में पानी को फिल्टर करने के लिए होते हैं वाटर फिल्टर्स, जो पोर्टेबल नहीं होते, जिससे कि अगर आप जंगलों में कैंपिंग के लिए जाते हैं तो वहां पर आपको पानी पीने लायक नहीं मिलता। यानी कि जंगलों में पानी के झरने तो मौजूद होते ही हैं, लेकिन वो पानी काफ़ी सारे जानवरों से होते हुए आता है, जिससे कि उस पानी में काफ़ी सारे बैक्टीरियाज और गंदगी जमी होती है जो दिखाई नहीं देती। तो इसी सिचुएशन को ध्यान में रखते हुए इस पोर्टेबल वाटर फिल्टर को तैयार किया गया है, जो एक पाइप के साइज में आता है, जिसे आप आसानी से अपने पॉकेट और बैग में कैरी कर सकते हो। तो अब जान लेते हैं ये काम किस तरह से करता है। इसमें होलो फाइबर यू एफ मेम्ब्रेन और एंटीबैक्टीरियल कार्बन फिल्टर होता है, जो गंदे पानी को बारीकी से फिल्टर करता है। और इसे इस्तेमाल करना भी काफी सिंपल है। आपको बस इस फिल्टर पर से कैप को निकाल कर इस फिल्टर के एक हिस्से को पानी में डाल देना है और दूसरे हिस्से को आपको अपने माउथ में पकड़ लेना है, जिसके बाद आप पानी को खींच कर पी सकते हैं। और इसके साथ आपको एक किट भी दिया जाता है, जिसमें सफेद पाइप और कुछ वाटर फिल्टरिंग के अटैचमेंट्स होते हैं। और आप इस वाटर फिल्टर को बॉटल में भी लगा सकते हैं, जिससे कि यह होगा कि आपके बॉटल में जमे हुए पानी को आप फिल्टर करके पी सकते हैं, जो कि पर्सनली मुझे तो काफी अच्छा प्रोडक्ट लगा। तो गाइज आज की वीडियो आपको कैसी लगी हमें प्लीज कमेंट करके बताना बिल्कुल मत भूलिए। और अगर आपको ये वीडियो पसंद आ चुकी है तो इसे लाइक एंड शेयर करने के साथ ही साथ चैनल को सब्सक्राइब भी कर दीजिए। तो वीडियो को आखिर तक देखने के लिए आपका बहुत बहुत शुक्रिया। तो फिर मिलते हैं अगली वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय।